जय हिंद प्यारे छात्रों, एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो प्यारे छात्रों, आप सभी का दो पेपर कंप्लीट तरीके से हो चुका है, इंग्लिश और मैथ। तो जिस भी छात्र ने हमारे इंग्लिश और मैथ के पेपर के जो पेपर थे उनको नहीं देखा है वो देख लीजिएगा। मैथ में बता दूं, चाहे किसी भी सेट का हो, चाहे set A, set B, set C, किसी भी सेट का हो भाई, उसमें से कम से कम बता दूं अपना पचास नंबर का क्वेश्चन फंसा है। कितने नंबर का? पचास नंबर का क्वेश्चन फंसा है। और इंग्लिश में काफ़ी छात्रों ने कमेंट किया था, सर आपका पेपर सेम टू सेम आ गया था। इसलिए छात्रों आप लोग हिंदी के पेपर को भी ध्यानपूर्वक देख कर जाइएगा, वीडियो की स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि जो मैं वीडियो देता हूँ आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट देता हूँ और बहुत ही सोच विचार के साथ देता हूँ। तो अपना क्या सही विकल्प चुनकर लिखने वाले प्रश्न है, सूर सागर के रचनाकार हैं। तो सूर सागर के रचनाकार हमारे सूरदास जी हैं। कौन है? सूरदास। तो याद रखिएगा, सूर सागर के रचनाकार हमारा कौन हो जाएगा? सूरदास। अब क्या है? प्रवचन। क्या प्रवचन? प्रवचना शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो प्रवचना शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? इसका शाब्दिक अर्थ होता है धोखा। क्या होता है? धोखा। करुण रस का स्थायी भाव है, तो करुण रस का स्थायी भाव आपका क्या हो जाएगा? शोक हो जाएगा। शहर के मुख्य चौराहे पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगवा दी। किसने लगवा दी थी आपको बताना है, मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, बाकी मैं बताता हूँ। प्रशासनिक अधिकारी द्वारा, ठीक है। अब देखो दशानन में समास है, क्या दशानन में समास है? तो दशानन में जो आपका समास हो जाएगा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। दस है आनंद जिसके, मतलब दस आनंद है जिसके, समझ जाओ, ठीक है। भोलानाथ का असल नाम था, तो भोलानाथ का क्या नाम था? उसका नाम था तारकेश्वर नाथ। क्या था? तारकेश्वर नाथ, ठीक है ना। चलो अब यहाँ पर शब्द के सही जोड़ी मिलाना है, ध्यान पूर्वक देखिएगा, वीडियो की स्किप मत कीजिएगा। संस्कृत, अब संस्कृति हमारा किसमें जाएगा आपको पता होगा, ये जो चला जाएगा भदंत आनंद कौसल्यायन, ये हो जाएगा राइट आंसर। कन्यादान, कन्यादान ऋतुराज जी की रचना है, तो कन्यादान पे ऋतुराज जी को कर दीजिए। मैं क्यों लिखता हूँ अज्ञेय जी का हो जाएगा। अधिक बोलने वाला तो वाचाल हो जाता है, और प्रत्येक में सोलह सोलह मात्रा है तो अपना क्या हो जाए चौपाई छंद हो जाता है। नाच नावे आंगन टेढ़ा एक प्रकार के क्या लोकोक्ति है, तो लोकोक्ति में हो जाएगा। इस प्रकार से आपको सॉल्व करते चलना है। किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो कमेंट कर दीजिएगा, कमेंट का उत्तर जरूर दूंगा। और उसके बाद हाँ, जो अभी छात्र अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किए हैं वो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर नहीं किए हैं दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पर सेट नहीं किया है तो घंटी को भी ऑल पर सेट जरूर कर लीजिएगा। चलिए अब आगे बात करता हूं मैं सत्य और असत्य वाले प्रश्न को। सूरदास वल्लभाचार्य जी के शिष्य थे, ये बात हमारी क्या हो जाएगी? सत्य हो जाएगी। जो सूरदास जी थे वल्लभाचार्य जी के शिष्य थे। अब देखिए, मूरत मधुर मनोहर देखी, मूरत मधुर मनोहर देखी पंक्ति में अलंकार है, यमक अलंकार है, ये बात बिल्कुल असत्य है। देखो, मूरत मधुर मोहर मनोहर मूरत देखिए, मूरत माँ माँ माँ, यहाँ पर माँ वर्ड की बार बार आवृत्ति हो रही है, इस वजह से यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास अलंकार होगा। बट यहाँ पर क्या दिया गया? यमक अलंकार, इस वजह से क्या हो जाएगा? सरासर गलत हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। भगवान शाक्य मुनि अपना परमोपदेश प्राकृत भाषा में देते थे। जी हाँ, ये बात बिल्कुल हमारी सत्य है। न्याय के अनुसार आचरण करना न्यायशीलता है, क्या ये बात हमारी सही है? तो आप लोग बताइए, ये बात हमारी क्या हो जाएगी? सत्य हो जाएगी। मृगद एक तरह का वाद्य यंत्र है, हाँ जी, ये बात भी हमारी सही है। एलिजाबेथ, देख लीजिए, एलिजाबेथ द्वितीय जापान की रानी थी, ये बात हमारी क्या हो जाएगी? असत्य हो जाएगी। चलिए आगे प्रश्न की बात करते हैं, ध्यानपूर्वक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आगे देखिएगा, रिक्त स्थान की पूर्ति करना छात्रों, ये वाला प्रश्न जो रहने वाला है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से जरूर देखिएगा, ठीक है ना। अब देखिए, दुख दुख है ना चांदनी खिला रात आने वाली है, ध्यान दीजिएगा ये वाला प्रश्न हो जाएगा, दुख है चांद ना खिलाओ शरद रात आने वाली है, तो शरद आपका हो जाएगा राइट आंसर। लेखक स्वयं प्रकाश जी का जन्म हुआ, तो लेखक स्वयं प्रकाश जी का जो जन्म हुआ था इंदौर में हुआ था। कहाँ हुआ था? इंदौर में हुआ था। फादर काबिल बुल्के की जन्मभूमि थी, तो कौन सी थी? बेल्जियम थी, तो बेल्जियम आपको हो जाएगा राइट आंसर। लेखिका मन्नू भंडारी जी का जन्म गांव में हुआ था, किस गांव में हुआ था? मान भानपुरा में हुआ था, ठीक है ना। अब देखो, सोलह छतों वाला घर रचना है किस गांव, किसकी रचना है भैया? ये आपकी है कमेश्वर जी की, क्या? कमलेश्वर जी की रचना है। समास छह प्रकार के होते हैं, लिख लीजिएगा। सोलह छंद में कितने चरण होते हैं? तो चार चरण होते हैं जी। चलिए एक वाक्य में उत्तर देना है भाइयों, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा वीडियो को, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। भगवान शंकर का धनुष किसने तोड़ा? तो भगवान शंकर जी का धनुष तो राम भगवान ने तोड़ा था। और एक प्रश्न यहीं पर से पूछा जाता है, भगवान शंकर के धनुष टूटने पर कौन क्रोधित हो गए थे? तो परशुराम हो गए थे, ठीक है। कवि के अनुसार किस ऋतु की आभा अट नहीं रही है? बसंत ऋतु की आभा अट नहीं रही है। उपमा अलंकार कितने प्रकार के होते हैं? तो चार प्रकार के होते हैं।
खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, इसमें कौन सा अलंकार है? इसमें वीर रस है, वीर रस, ठीक है नहीं, वीर रस। जो शब्द सबसे कम समझ में आते हैं और जिनका उपयोग अधिक होता है उन्हें हम लोग क्या कहते हैं? निपात शब्द कहते हैं, ठीक है। जापान के हिरोशिमा में कौन सा बम गिराया गया था? तो अणु बम गिराया गया था। अब चला जाए, अब चला जाए किस प्रकार का वाक्य है? ये भाववाच्य वाक्य है। तो छात्रों यहाँ तक इस वीडियो में कवर करते हैं पांच प्रश्न तक। इसके आगे के प्रश्न आप लोग को पाने के लिए वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो हमें उम्मीद है कि आप लोग को हमारे जो छोटा सा वीडियो है पसंद आया है। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।